आयुक्ताले कॉले शिक्षा के चैनल ग्यान सुधा सक्सेस साथी में आपका एक बार फिर से स्वागत है आई आज हम करते हैं जैम केमिस्ट्री के कुछ हम से क्यों स्टीरियो केमिस्ट्री से संबंदित इससे पहले कि हम अपना पहला कोशन करें, याद कर लेते हैं कि केने कहते हैं diastereoisomer are not enantiomers अईसे त्रिविम समावयवी नहीं है जो कि एक दूसरे के प्रतिबिमब रूप हो यानि ऐसे stereoisomer ऐसे त्रिविम समावयवी जो एक दूसरे के प्रतिबिम् रूप नहीं होते है और उनमें 2 से ज्यादा ऐसे केंद्र होते हैं जहां से जिसकी वजह से त्रिभिम समार्ववी उत्पन हो सकते हैं इनके फिजिकल प्रॉपर्टीज भातिक जो गुर्ण हैं एक दूसरे से अलग होते हैं जैसा कि अभी आपको बताया था डायस्टेयो इसमार्व एक दूसरे के प्रतिभिम नहीं होते हैं और ना ही वो एक दूसरे के पर अध्यारोपित हो सकते हैं पहला क्रेशन हमारी स्क्रीन पर है यह पूछा गया है कि इन चारों में से कौन सा ऐसा यूगम है एक या एक से अधिक Is an R का हुओ एक या एक से अधिक ऐसे यूगम है जो कि diasterio isomeric है देखें यह जो तीन हमने निशान लगा यह diasterio isomeric है क्योंकि आप पहला ऐप्सेवा प्रिए कि पहल्चन पेहला आप्शन देखें तो यह एक दुसरे के प्रतिबिम्ब रूप नहीं हो सकते अगर आपने इस तरए से freestyle को लिखा है तो आप देखेंगे कि एक दुसरे के प्रतिबिम्ब रूप नहीं होंगे यह molecule क्योंकि flat हैं समतलिय हैं तो उसका मतलब इसको पलट के लिखा जा सकता है यानि अगर हमने यहाँ पर ऐसे mirror लगाया double bond में इसको अगर हमने पलट दिया इस वाले को अगर हमने पलट दिया तो यहाँ आजाएगा h, यहाँ आजाएगा ph और यहाँ आजाएगा et और यहाँ आजाएगा me तो अगर हम इसको देखें तो देखेंगे कि ph का प्रतिविम ph, me का प्रतिविम me लेकिन यहाँ H का प्रतिविम ET और ET का प्रतिविम के स्थान पर H है जो कि इन दोनों को आपस में प्रतिविम रूप नहीं बनाता है यह दूस्तरे के त्रिबिम समावयवी हैं तो ऐसे त्रिबिम समावयवी जो एक दूस्तरे के प्रतविम रूप नहीं है वो ढास्टेयो आसमेरिक युग्म बनाते हैं तो यह ढास्टेयो आसमेरिक हैं option C को देख लेते हैं option C के लिए मने अगर आप chair form ना भी बनाए तो भी आप अंदाज़ा लगा सकते हैं देखिए ये दोनों तल के नीचे हैं और ये दोनों तल के ऊपर हैं तल के नीचे और तल के ऊपर वाले जो हैं तल के नीचे जो दोनों groups हैं वह तलके जो ऊपर है उनके प्रतिबिम्ब रूप है यानि यह एक दुसर की मिरर इमेज है किस प्रकार से वो हम यहाँ पर देख लेंगे लेकिक यह दुसर की प्रतिबिम्ब रूप है इसको अगर लेकर ईसकी ऊपर रख दिया जाए तो तल के नीचे ओच तो प्रतिविम तल के उपर तल के नीचे या प्लेन के नीचे बिलोव दे प्लेन बी आर तो अबाफ दे प्लेन यानि प्लेन के उपर बी आर यहाँ पर है तो वो एक दूसरे की मिरे रिमेज है प्रतिबिम रूप है इसलिए यह एक दूसरे के इनैंशियो मर है ना की डायस्ट्रियो मर तो यह हमने डायस्ट्रियो मर पूछा गया है तो यह हमार आंसर नहीं होगा इस question को हम इस तर से भी देख सकते हैं देखे कि हमने यहाँ पर OH देखते हैं तो OH अगर हमने नीचे बनाया BR भी नीचे है यानि यहाँ पर दोनों निकट वरती हैं नेबरिंग है इसलिए एक अगर equatorial है तो दूसरा हो जाएगा axial और अगर हम इसको mirror images का या यह वाला form इसका बनाते हैं तो देखे यह equatorial है तो इसलिए यहाँ पर भी equatorial OH यहाँ लिखेंगे और यहाँ लिखेंगे इसके साथ वाले में BR और अगर आपने यहाँ पर mirror रखा और फिर इसको उठा कर यहाँ लेकर आएं तो आप देखेंगे कि यह दोनों एक दूसरे के mirror image हैं यूँ भी आप देख सकते हैं कि यह equatorial उपर तो यह equatorial नीचे यह axial नीचे तो यह axial उपर इसके अलावा यह कोना जो है उपर की तरफ है तो यह कोना नीचे की तरफ है यह कोना नीचे की तरफ है तो यह उपर की तरफ है तो इसलिए जो आप्शन C है हमारा answer नहीं होगा बी को देख लेते हैं बी में भी हम इस तरह से इस प्रकार से करके देख सकते हैं आप चाहें तो या फिर आपको आप डालेक्ली भी इसको देख सकते हैं कि अगर यह cyclohexane ring है तो यह below the plane तल के नीचे तो यह above the plane यह दोनों एक दुसरे के mirror situation है लेकिन यह above the plane तल के उपर त situation में नहीं है mirror image situation में नहीं है और यहां देखिए नीचे है और यह भी नीचे है तल के नीचे है तो उसका मतलब आप देख सकते हैं कि सिर्फ ब्रोमो जो ग्रूप है वो एक दूसरे के प्रतिबिम्ब रूप प्रतिबिम्ब वाले situation यह structure उसका उस तरह से है पोजिशन लेक दोनों के तल के ऊपर नीचे इसमें इसके प्रतिबिम्ब रूप नहीं होनी के वज़ा से यह दोनों एक दूसरे के प्रतिबिम्ब रूप नहीं है आप इसको यूँ भी बना के देख सकते हैं देखिए यह BR उसके बाद ME और उसके बाद यह जो है BU यहां पर इसके लिए कि above the plane अगर है तो यह मान लीजिए BR यह above the plane है तो यह axial हो जाएगा ME यह below the plane है तो यह भी axial हो जाएगा BU तो यहां देखिए सिर्फ यह जो है equatorial और equatorial above or below plane है यह up और यह down है तो इसलिए mirror situation में है लेकिन यह equatorial है यह axial है यह भी equatorial है और यह axial है तो इसलिए यह दोनों एक दूसरे के mirror images नहीं है यह diastero isomeric है इतना अगर आपने समझ लिया है तो चौथे जो option है उसको देख लेते हैं इन दोनों molecules को अगर हम देखे तो यह यह वाला हिस्सा यह वाला हिस्सा यह इस्सा यह बाकी सारा ring एक दूसर के त्रिविम समाव्यव यानि stereo isomer तो है लेकिन ना तो एक दूसरे के mirror image है लेकिन फिर भी stereo isomer है यहाँ equatorial और यह axial है बाकी सारा molecule same to same है इसलिए इसकी space में अलग position होने की वज़ा से साथ ही इन दोनों के एक दूसरे के mirror image नहीं होने की वज़ा से यह है diastereo isomeric pair तो हमारा का answer जो है वो है A, A, B, A, B और D और C इसका answer नहीं है in the structure of P4O10 the number of POP bonds is तो bond या bonds या अगर POP bond एक ही है तो फिर उसकी एक लिखा जाएगा और अगर एक से साधा है तो वो number लिखा जाएगा यह है tetrafosphorus decoxide tetrafosphorus decoxide है और इसका structure इस प्रकार से है और इसका answer है six देखिए POP bonds हम देख लेते हैं POP, POP, POP यह तीन उसके बाद POP, POP and POP तो यह है छे तीन और तीन चे टोटल six इसमें POP bonds है तो इसका answer है six और इस तरह की questions अक्षर पूछे जाते हैं आज कर next question is the number of vertices in icosahedral closoborane तो icosahedral closoborane के बारे में कई questions पूछे जाते हैं icosahedral closoborane का formula है B12, H12 और यह closoborane है इसलिए इसलिए B, N, H, N, sorry H, N के formula को यह follow करता है और क्योंकि 2 minus है तो total number of electrons skeleton में कितने है 12 into 2 12 into 2 plus 2 इसलिए है क्योंकि यहाँ पर 2 electrons और extra हैं तो total electrons जो है 26 यानि 26 है और vertices कैसे निकालते हैं number of electrons divided by 2 minus 1 तो number of electrons है 26 जो कि हां लिखा हुआ 26 divided by 2 यानि 2 से भाग दिया जो number आया वह 13 13 में से 1 minus किया तो हो जाएगा 12 तो number of vertices है 12 तो इस तरह से हम निकाल सकते हैं वैसे भी जो है बोरेंस के बारे में के vertices के जो structure के vertices के बारे में पूछा जाता है यह आइकोसा हेटर का closer boran का यह structure है और वैसे भी आप इसमें count करके देख सकते हैं कि 12 इसके अंदर जो vertices हैं इसके अंदर 12 यह देखिए आप एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो उधर की तरफ 10, 11 और यह 12 तोटल 12 vertices इसके अंदर है यह table दिया हुआ है इसमें vertices अलग-अलग प्रकार के जो structures हैं उनके यहाँ पर दिये हैं vertices की संख्या तो इस question कहां सा था 12 और इसका formula है यह अदर वैस आप इसके table को भी याद रख सकते हैं यह structure से उनके साथ ही vertices दिये हैं इसमें next question पूछा गया है कि देखिए R2-methyl-1-butanol का जो specific rotation है वो plus 13.5 है और इन्होंने पूछा है कि the specific rotation of 2-methyl-1-butanol यह 2-methyl-1-butanol है यह भी 2-methyl-1-butanol है containing जिसमें की 40% of S-enantiomer है यानि अगर 100% का solution हो 2-methyl-1-butanol का R-isomer का तो उसका जो optical rotation होगा वो 13.5 यह जो यहां पर लिखा हुआ है 13.5 degree लेकिन अगर हमने हमारे पास एक solution है जिसमें S जो है वो 40% S है बाकी R है तो बाकी R कितना होगा 60% R होगा हमें यह मालुम है इस 60% में से 40% R जो है वो S के optical rotation को neutralize करतेगा बाकी जो बचा है 60 में से 40 तो यह use हो गया बाकी बचा 20% R तो इस पूरे solution में जो उसका optical rotation होगा वो सिरफ जो बचा हुआ 20% R है उसकी वजह से इसका optical rotation होगा यह कि 40% S और 40% R तो एक दूसरे को के rotation को cancel out कर देंगे अब हमें निकालना है कि 100% solution था तो प्लस 13.5 rotation था 1% solution का rotation होगा 13.5 त्वारे बाए 100 और 20% solution अगर बचा हुआ है R का तो ऐसे में जो यहां आया है उसको multiplied by 20 कर देंगे तो 2.7 प्लस में answer आएगा और इसका answer है इसका answer है 2 प्लस 2.7 और इस तरह से हमने इसको निकाला है next question है the number of gauchy butane interactions in the following compound is तो यह compound हमको दिया हुआ है कितने gauchy interactions इसके अंदर है gauchy butane interactions है देखें यह butane है एक carbon, दो carbon और यह वाला तीसरा carbon और यह इसका चौथा carbon तो चार carbon यह structure है chain है और यह butane का formula है जिसमें यह anti-conformations है यह scan human projection formula है दिया हुआ है और gauchy interaction कब होता है देखें जब यह दोनों एक carbon यह है और दूसा carbon यह वान यह दोनों carbon पे जो groups लगे में हैं उनके ऊपर मतलब इसको अगर number 1 दिया इसको 2 दिया इस बड़े गोले को 3 दिया यह 4 दिया तो और 3 से बंदे हुए 1 और 4 जो carbon है यह जिसे अगर हमने इसको butane माना है तो मान लिजी यह butane है इस वाले structures को छोड़ देते हैं तो 1, 2, 3 और 4 तो 2 और 3 के bond में जो 1 और 4 है वो अगर 60 दिग्री पे हो अगर इनकी seed से देखा जाए तो इस bond की seed से अगर हम इसको देखें इस तरह से तो इन दोनों के बीच में 60 दिग्री का cone बनता है और ऐसे interaction को हम ga unterstützen कहते है तो पूछा गया है कि इस compound में कितने gauchet interactions है तो हम देख लैते हैं दिखिए इस byको दिखा हमने यहाँ पर एक hydrogen है यहाँaker hydrogen है तब इस carbon पर यह है और पीछे वाले carbon पर यह है इन दोनों के बीच में 60 का अगर कोंड बनता है तो कौन-कौन से हैं एक तो यह है देखे यह और यह 60 पर बनते हैं दूसरा इस carbon का यह और इस carbon का यह वाला bond आपसमे 60 का degree बनाता है और तीसरा यह वाला bond इस वाले bond के साथ भी 60 का को बनाता है तो इसमें तीन तरह के gauchy interactions हैं, the answer is 3 इसका answer लिखा नहीं हुआ है मैंने, लेकिन you can write, answer is 3 और ये तीनो gauchy interactions यहां पर दिखाए वे हैं Thank you for being with me